Hello dear students, RS Academy Bana YouTube channel में आप सभी को हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में JCERT history class 8 का MCQs करेंगे। अध्याय 1, आधुनिक काल में भारत का इतिहास। आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो अब हम वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। पहला प्रश्न है, अलग-अलग समय पर होने वाले परिवर्तनों के संबंध में बताता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन है इतिहास, भूगोल, समाजशास्त्र या विज्ञान। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, इतिहास। नेक्स्ट प्रश्न है, जेम्स मिल कहाँ का निवासी था? ऑप्शन है जर्मनी, फ्रांस, स्कॉटलैंड या पुर्तगाल। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, स्कॉटलैंड। नेक्स्ट प्रश्न है, इतिहास में किसका महत्व होता है? ऑप्शन है राजाओं, देशों, तिथियों या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, तिथियों। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? ऑप्शन है James Rennell, Warren Hastings, Lord Mountbatten या रॉबर्ट क्लाइव। इसका सही आंसर है option B, Warren Hastings. Next प्रश्न है, लॉर्ड क्लाइव ने भारत का नक्शा तैयार करने की जिम्मेदारी किसको सौंपी थी? ऑप्शन है James Rennell, James Mill, captain Hawkins या रॉबर्ट क्लाइव। इसका सही आंसर है option A, James Rennell. Next प्रश्न है, भारत के अंतिम वायसराय कौन थे? ऑप्शन है Warren Hastings, Lord Mountbatten, Robert Clive या जेम्स मिल। इसका सही आंसर है option B, Lord Mountbatten. Next है, कश्मीर से कन्याकुमारी तक भारत का विस्तार कितना है? ऑप्शन है 3000 किलोमीटर, 3200 किलोमीटर, 4260 किलोमीटर या 2000 किलोमीटर। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, 3200 किलोमीटर। नेक्स्ट प्रश्न है, लोग इतिहास को किससे जोड़कर देखने की कोशिश करते हैं? ऑप्शन है कहानी, महीनों, तारीखों या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, तारीखों। नेक्स्ट प्रश्न है, इतिहास को सामान्यतः कितने कालखंडों में बांटा गया है? ऑप्शन 1, 2, 4, 3। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, 3।
नेक्स्ट प्रश्न है, अंग्रेजों द्वारा स्थापित भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार कहाँ स्थित है? ऑप्शन है कोलकाता, चेन्नई, नई दिल्ली या मुंबई। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, नई दिल्ली। नेक्स्ट प्रश्न है, ब्रिटिश शासन के माध्यम से ही भारत सभ्यता के मार्ग पर आगे बढ़ सकता है, यह कथन किसका है? ऑप्शन है James Mill, Lord Clive, James Rennell या इनमें कोई नहीं। इसका सही आंसर है option A, James Mill. Next प्रश्न है, अभिलेख को सुंदर ढंग से लिखने वाले क्या कहलाते हैं? ऑप्शन है खुशनवीस, सुलेखनवीस, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, ए या बी दोनों। नेक्स्ट प्रश्न है, सरकारी दस्तावेज अर्थात रिकॉर्ड्स कहाँ रखे जाते हैं? ऑप्शन है कार्यालय, अभिलेखागार, पुस्तकालय या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, अभिलेखागार। नेक्स्ट एंड लास्ट प्रश्न है, लिप्टन चाय के लिए तैयार किया गया विज्ञापन कब प्रकाशित किया गया था? ऑप्शन है 1922 ईस्वी में, 1925 ईस्वी में, 1940 ईस्वी में या 1747 ईस्वी में। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, 1922 ईस्वी में। Thanks for watching.